ऐसा अक्सर कहा जाता है कि वर्ल्ड वॉर टू में जितने भी बड़े बड़े लीडर्स थे, उसमें से कुछ लीडर्स अगर ना होते तो वर्ल्ड वॉर टू ही नहीं होता। तो ये कुछ तीन चार लोगों के हाथ में ये पूरी बागडोर थी। और उस लिस्ट में जो नाम सबसे ऊपर होता है, अडोल्फ हिटलर। अगर अडोल्फ हिटलर नहीं होता, अगर वो पैदा नहीं हुआ होता, अगर वो फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर में जब उसको एक ब्रिटिश सिपाही ने उसकी जान बख्श दी थी, अगर ये सब नहीं हुआ होता तो शायद से वर्ल्ड वॉर टू होता ही नहीं, ऐसा बहुत लोग मानते हैं। और इसीलिए पूरे वर्ल्ड वॉर टू के समय और उसके पहले भी हिटलर के ऊपर बहुत सारे असैसिनेशन अटेम्प्ट्स हुए थे जब उसको मारने की कोशिश की गई थी। तो इस वीडियो में जो मेरी पूरी सीरीज़ का एपिसोड नंबर 59 है, इसमें हम बात करेंगे कि कैसे हिटलर के ऊपर एक बहुत बड़ा और बहुत एक्सटेंसिव असैसिनेशन प्लॉट हुआ, जो कि एग्जीक्यूट किया गया था जुलाई 20 1944 में। कहानी शुरू होती है 1938 से, यानी वर्ल्ड वॉर टू स्टार्ट होने के पहले। तो जर्मन मिलिट्री के कुछ लोग थे और जर्मन इंटेलिजेंस, इसके कुछ लोग थे मिलके जो चाहते थे कि हिटलर को सीन से निकालना है। तो कुछ लोगों का यह मानना था कि हिटलर को मार देना चाहिए और कुछ का यह मानना था कि इसको मारेंगे नहीं, उसको बस पावर से हटाओ और उसको ट्रायल पे डालो और दिखाओ कि लोगों को किसने कितने क्राइम्स किए हैं और क्या क्या उसने ऐसी चीजें की हैं जो उसने लोगों को बताई नहीं है और लोगों के सामने उसको लेके आया जाए। ये जर्मनी के जितने भी लोग थे जिसको हटाना चाहते थे, वो सोच रहे थे कि जो ये अपनी इतनी एक्सपेंशन पॉलिसीज़ बना रहा है, फॉरेन पॉलिसीज़ कैसी थी कि उसने पहले ऑस्ट्रिया को एनेक्स किया, फिर उसके बाद उसने चेकोस्लोवाकिया के सुडेटन लैंड को अपने साथ लिया। तो ये जो जर्मनी में जो प्लॉटर्स थे हिटलर के अगेंस्ट, वो चाह रहे थे कि जब हिटलर इतना एक्सपेंशन कर रहा है जर्मनी का, तो जो वेस्टर्न एलाइज हैं यानी फ्रांस, ब्रिटेन और मे बी अमेरिका भी, वो लोग उसके इस एक्सपेंशन को अपोज करेंगे, उसका विरोध करेंगे। और जब वो विरोध करेंगे तो जनता यहाँ पे गुस्सा होगी, जर्मनी की जनता, क्योंकि उनको लगेगा कि यार ये लोग वेस्टर्न एलाइज इसका विरोध कर रहे हैं फिर भी ये सब कर रहे हैं, तो हमको इसको हटा देना चाहिए पावर से। ऐसा उनका सोच था कि वेस्टर्न पावर्स उसको अपोज करेंगे, बट 1939 तक किसी भी वेस्टर्न पावर ने इसको अपोज ही नहीं किया। वो लोग अपीजमेंट की पॉलिसी फॉलो कर रहे थे, मतलब हिटलर कह रहा था कि बस इतना करूँगा, आप मुझे रोको मत। तो फ्रांस और इंग्लैंड ने बोला कि ठीक है कर लो। उसके बाद बोला थोड़ा सा और, थोड़ा सा और, ऐसे करते करते जर्मनी को इतना स्ट्रांग बना दिया हिटलर ने, और बाकी जो दोनों कंट्रीज़ थे उन्होंने रोका ही नहीं उसको। फिर 1939 में फाइनली जाके जब पोलैंड को इन्वेड किया हिटलर ने, तब फिर ब्रिटेन ने बोला कि नहीं अब नहीं। तो इसीलिए फिर 3 सितंबर ब्रिटेन और फ्रांस ने मिलकर जर्मनी के ऊपर वॉर डिक्लेयर कर दिया। बट उसके पहले बहुत कुछ हिटलर ने कर लिया था और वो सारा होते हुए ये सारे ब्रिटेन और फ्रांस देख रहे थे और उन्होंने उसको विरोध नहीं किया। बट यहाँ तक आते आते हिटलर इतना पॉपुलर हो चुका था अपनी जनता में और बाकी दुनिया के सामने भी कि अब जो प्लॉटर्स थे उनको लग रहा था कि इसको पावर से निकालना इतना आसान नहीं होगा। तो इसीलिए फिर साल 1942 में, यानी वर्ल्ड वॉर टू के स्टार्ट होने के तीन साल के बाद, एक नया रेजिस्टेंस ग्रुप पैदा हुआ। कहां पे? आर्मी ग्रुप सेंटर में, ईस्टर्न फ्रंट पे।
1941 में जो हिटलर ने अटैक लॉन्च किया था सोवियत यूनियन के ऊपर, वो तीन फ्रंट्स पे किया था आर्मी ग्रुप नॉर्थ, सेंटर और साउथ। तो जो सेंटर वाला जो अटैक था, उसके जो लीडर थे field marshal Fedor von Bock, उनका जो स्टाफ था उसमें एक बंदा था, कर्नल ट्रेस्को। इस बंदे ने शुरुआत की इस एक पूरे प्लान की जिसके अंतर्गत उनको हिटलर को जगह से हटाना था या शायद उसको असैसिनेट करना था। हेनिंग वॉन ट्रेस्को, इस बंदे ने पहले बहुत प्लानिंग की, हिटलर के ऊपर पर्सनल अटैक करने की, उसको मारने की कोशिश की, पर वो जानता था कि ये अटैक्स जो हैं, जो डायरेक्टली हिटलर को मारने की कोशिश कर रहा है, वो सक्सेसफुल नहीं होगा, क्योंकि एक बार आपने हिटलर को हटा भी दिया तो उसके बाद क्या होगा, उसका एक पूरा प्लान चाहिए। तो इसलिए वो जानता था कि एक जब तक एक एक्सटेंसिव प्लान नहीं बन पाएगा तब तक हमको हिटलर को मारने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। तो वो लगातार अपने आर्मी में ढूंढ रहा था ऐसे लोगों को जो हिटलर को अपोज करते हो और वो हिटलर को पावर से हटाना चाहते हो। तो फाइनली उसको एक बंदा मिला जिसका नाम था फ्रेडरिक ऑलब्रिक्ट। ये बंदा बर्लिन में जो जर्मनी की जनरल आर्मी का हेडक्वार्टर था उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट अफसर था, और जो जर्मनी की रिजर्व आर्मी थी उस आर्मी के साथ ये कम्युनिकेशन ये बंदा कंट्रोल करता था। तो ट्रेस्को ने ये प्लान किया कि हाँ, अब अगर हमने ऑलब्रिक्ट को अपने साथ मिला लिया और रिजर्व आर्मी को अपने साथ लेके आ गए तो हिटलर को मारने के बाद रिजर्व आर्मी को यूज करके हम जर्मनी में एक कू कर सकते हैं। कू मतलब तख्ता पलट, यानी कि हिटलर को और उसकी पूरी सरकार को जगह से हटाना। तो इसीलिए फिर 1942 के एंड में आते आते ट्रेस्को और ऑलब्रिक्ट ने एक प्लान किया कि जब हिटलर स्मोलेंस्क में, जो जर्मनी की आर्मी का जो हेडक्वार्टर था, आर्मी ग्रुप सेंटर का हेडक्वार्टर, जब वहां पे वो विजिट करने के लिए आया था तो उसको मारने का एक प्लान बनाया। तो उन्होंने उसके प्लेन में एक बॉम्ब रखा, बट वो बॉम्ब एक्सप्लोड ही नहीं किया, तो ये अटेम्प्ट भी फेल हुआ। उसके एक हफ्ते के बाद हिटलर जब बर्लिन में एक एग्जीबिशन में था, उस एग्जीबिशन में जितने भी सोवियत वेपन्स कैप्चर हुए थे ईस्टर्न फ्रंट पे, उन वेपन्स को दिखाया जा रहा था। उस एग्जीबिशन में भी उसको मारने की कोशिश की गई, बट वहां पे भी अटेम्प्ट फेल हुआ। तो इसलिए ट्रेस्को, ऑलब्रिक्ट और ये जितना भी रेजिस्टेंस ग्रुप बन रहा था वो लोग डीमोरलाइज हो रहे थे कि हम कुछ कर नहीं पा रहे हैं। तो इसी दौरान ट्रेस्को ने कोशिश की दूसरे बंदों को रिक्रूट करने की जो बहुत इंपॉर्टेंट सीनियर ऑफिसर्स थे। ऐसा कहा जाता है, कुछ हिस्टोरियंस ऐसा कहते हैं कि ट्रेस्को ने फील्ड मार्शल मैनस्टाइन को और फील्ड मार्शल रुंडस्टेट, जो इतने बड़े जर्मन ऑफिसर्स थे, इतने इन्फ्लुएंशियल थे, इतने पॉपुलर थे, उनको भी इस बंदे ने कांटेक्ट किया था हिटलर को पावर से हटाने के लिए। अब ये बात कंफर्म नहीं है क्योंकि कुछ लोग इस बात को मानते हैं कि हाँ उसने अप्रोच किया था, कुछ लोग इस बात को नहीं मानते हैं, तो ये कंफर्म नहीं है। बट ये कंफर्म है कि मैनस्टाइन और रुंडस्टेट का कुछ एक्टिव इन्वॉल्वमेंट नहीं था इस प्लॉट में। बट ऐसा कहा जाता है कि उनको पता था कि ये लोग कुछ प्लान कर रहे हैं, बट उन्होंने ना एसएस को इन्फॉर्म किया, हिमलर को इन्फॉर्म किया और ना ही हिटलर को इन्फॉर्म किया कि भाई तुम्हारे खिलाफ एक प्लानिंग चल रही है। बट इस बात में कितनी सच्चाई है ये नहीं कह सकते। तो ये जो पूरा रेजिस्टेंस का जो ग्रुप बन रहा था, इसमें इतने सारे लोग थे, तो सारे लोगों का जो मेन जो ऑब्जेक्टिव था, हिटलर को पावर से हटाना है, हिटलर को सीन में से हटा देना है। बट वो हटाना क्यों है, उसके जो उनके मकसद थे वो अलग अलग थे।
जो जो आर्मी का जो विंग था, आर्मी के बहुत लोग ये मानते थे कि हिटलर ने जर्मनी की आर्मी को बहुत बदनाम कर दिया है, क्योंकि जहाँ जहाँ इनकी आर्मी जा रही है, वो बहुत सिविलियंस के साथ बहुत जातियाँ कर रही हैं। उसके बाद जूस की कहानी आने लग गई थी कि कैसे जूस के खिलाफ इतना बुरा बर्ताव किया जा रहा है, उनको कॉन्सेंट्रेशन कैंप में रखा जा रहा है। तो जो आर्मी थी जर्मनी की, जो उनके ऑफिसर्स थे, उनको लग रहा था कि हमारी आर्मी ये रिप्रेजेंट नहीं करती है। हमारी आर्मी के लिए बहुत शेमफुल बात है ये कि पूरी दुनिया में जर्मन आर्मी की रेपुटेशन इतनी खराब करवा रहा है हिटलर। तो वो इस बात से हिटलर को हटाना चाहते थे। कुछ लोग जो इस ग्रुप का हिस्सा थे, वो चाहते थे कि जो हिटलर की नाजी रिजीम है, ये होनी ही नहीं चाहिए जर्मनी में। यहाँ पे कम्युनिस्ट रिजीम होनी चाहिए। कुछ लोग चाहते थे कि किसी और तरह की रिजीम हो, उनका ये मकसद था। कुछ लोग ये चाहते थे कि जब हिटलर पावर में आया था, उसके पहले उनकी ना जर्मनी की गवर्नमेंट पे या जर्मनी की जनता पे एक पकड़ थी। वो लोग इंपॉर्टेंट पॉलिटिशियंस थे, बट जब वो पावर में आया तो उसने बहुत सारे चेंजेस किए तो उनकी पावर कम हो गई। तो उस रीजन से वो चाहते थे कि हिटलर को पावर से हटाना है। तो सारे लोगों के अलग अलग रीजन थे, बट मेन ऑब्जेक्टिव ये था कि हिटलर को हटाना है बस, या तो उसको मार दिया जाए या उसको पावर से हटा दिया जाए। और एक बार उन्होंने हिटलर को पावर से हटा भी दिया तो नेक्स्ट चैलेंज ये था कि अब जो एलाइज हैं, वेस्टर्न एलाइज, मतलब फ्रांस, ब्रिटेन और अमेरिका, उनके साथ जर्मनी के ऑफिशियल्स को संधि करनी थी, क्योंकि वो जानते थे कि अगर ये ईस्टर्न फ्रंट से एक बार सोवियत यूनियन अंदर आ गया जर्मनी के, फिर तो उनके हाथ से सारी बात निकल जाएगी। उससे पहले ही उनको वेस्टर्न एलाइज के साथ संधि करनी थी। और उनकी डिमांड ये होने वाली थी कि अगर हमने हिटलर को हटा दिया पावर से, तो हम ये कहेंगे, कुछ लोग ये चाह रहे थे कि जितना वर्ल्ड वॉर वन के समय जर्मनी की बाउंड्रीज थी, उतनी बाउंड्री जर्मनी को रखने दी जाए। बट ऑब्वियसली बहुत लोग इस उस उस पूरे ग्रुप में ये भी जानते थे कि यार जो एलाइज हैं वो इतनी डिमांड्स को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, क्योंकि वो जानते हैं कि अब जो बाकी कंट्रीज हैं, पोलैंड हो गया, ऑस्ट्रिया हो गया, वो इंडिपेंडेंट कंट्रीज हैं। तो हम इस बात को अलाउ नहीं कर सकते कि वर्ल्ड वॉर वन के टाइम का इतना बड़ा जर्मन अंपायर है, वो आपको सारी कंट्रीज आपको मिल जाएँगी। तो इस वजह से बहुत मतभेद था इस ग्रुप में आपस में कि हिटलर को पावर से हटाने के बाद क्या किया जाएगा। तो 1943 के मिड तक आते आते जब जर्मनी वॉर में डिसाइसिवली हारने लग गया था, तो ये सारे जितने भी प्लानर्स थे वो समझ गए थे कि अब जल्दी हमको मूव करना है, क्योंकि अब जर्मनी हारने वाला है, अब हम जीत नहीं सकते। तो इससे पहले कि जर्मनी पूरी तरह सर्वनाश हो जाए, जर्मनी का तबाह हो जाए, उससे पहले हम जाके ये हिटलर को पावर से हटा देते हैं और फिर हम वेस्टर्न एलाइज के साथ, सोवियत यूनियन के साथ नहीं, वेस्टर्न एलाइज के साथ एक एक ट्रूस कर लेते हैं। फिर अगस्त के महीने में इसी साल 1943 में जो ट्रेस्को था उसकी मुलाकात हुई एक यंग ऑफिसर के साथ। ये ऑफिसर नॉर्थ अफ्रीका के कैंपेन में इसने पार्टिसिपेट किया था और इसको एक इंजरी हो गई थी, जिसकी वजह से इसका, इसकी एक आँख चली गई थी और उसकी एक हाथ पूरा उड़ गया था और दूसरे हाथ की कुछ उंगलियाँ चली गई थी।
इस ऑफिसर का नाम था lieutenant colonel Claus von Stauffenberg. Tresckow को स्टाफनबर्ग से मिलकर बहुत अच्छा लगा क्योंकि ये बंदा बहुत रेजोल्यूट लग रहा था और एक ऐसा कह रहे थे कि एक सच्चा नेशनलिस्ट है, देशभक्त है। ये पहले नाजी रिजीम के खिलाफ नहीं था, बट बाद में इसको हो गया था कि ये रिजीम हमको पूरी तरह नर्क में ले जाएगी, इसीलिए अब इसको था कि हिटलर को तो हटाना है सीन से। तो जब स्टाफनबर्ग को इस ग्रुप में लेके आया ट्रेस्को, तो उसने देखा कि स्टाफनबर्ग बहुत डिसाइसिव इंसान है और वो जो you know फटाफट फैसले लेने वाला इंसान है वो। तो उसको ग्रुप में लाने के बाद ट्रेस्को का कुछ समय के बाद उसका ट्रांसफर हो गया ईस्टर्न फ्रंट पे। तो बर्लिन में जो प्लानिंग होने वाली थी उससे ट्रेस्को दूर होने वाला था। तो फिर स्टाफनबर्ग को ये इंचार्ज बना दिया गया कि अब जितना भी इस पूरे जो ऑपरेशन की जो प्लानिंग और एग्जीक्यूशन है उसका इंचार्ज होगा स्टाफनबर्ग। तो इन लोगों का मेन प्लान ये था कि पहले हम हिटलर को मारेंगे। अब इस चीज को लेके भी ग्रुप में बहुत सारे लोगों के बीच में मतभेद था, क्योंकि बहुत लोग चाह रहे थे इसको मारना नहीं चाहिए, हमको इसको हटाना चाहिए, अरेस्ट करना चाहिए और इसको फिर पब्लिक ट्रायल होना चाहिए ताकि जनता को दिखाई पड़े। बट फिर भी फाइनली डिसाइड हुआ कि हिटलर को हमको मारना पड़ेगा। हिटलर को मारने के बाद जो उसकी गवर्नमेंट है उसको डिसेबल करना है, तो उसकी वजह से एक रिजर्व आर्मी थी जर्मनी के अंदर। ये रिजर्व आर्मी इसलिए थी क्योंकि ये डायरेक्टली लड़ाई में इन्वॉल्व नहीं थी, बट ये रिजर्व में थी और इसका मेन पर्पस ये था कि जर्मनी में जितने भी उसने ऑक्यूपाई किए हैं टेरिटरीज, वहां पे उसने बहुत सारे लोगों को, सिविलियंस को पकड़ पकड़ के फोर्स लेबर करवा रहे हैं। तो अगर वो फोर्स लेबरर्स जो हैं उन्होंने एकदम क्रांति कर दी, तो उनको दबाने के लिए, उन, उस रेबेलियन को क्वेल करने के लिए एक आर्मी की जरूरत होगी। तो उस पर्पस के लिए ये आर्मी रखी थी। या फिर उसके अलावा जो एलाइज लोग जो एयरक्राफ्ट से बॉम्बिंग कर रहे थे जर्मन सिटीज के ऊपर, उसकी वजह से जो पूरा लॉ एंड ऑर्डर तहस नहस हो रहा था, उस लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए रिजर्व आर्मी को बनाया गया था। तो ऑपरेशन वैल्करी में यह लिखा गया था कि अगर ऐसी सिचुएशन बनती है कि किसी भी सिचुएशन की वजह से हिटलर का अगर उसकी मौत हो जाती है, तो रिजर्व आर्मी सारे जितने भी ऐसी जगह पे हैं जहां पे लॉ एंड ऑर्डर खराब हो रहा है, लोग क्रांति कर रहे हैं, उनको दबाने के लिए रिजर्व आर्मी को इस्तेमाल किया जाएगा। ये ऑफिशियल प्लान था और इस प्लान में हिटलर ने भी साइन किया था। बट जब ये लोग जो आर्मी के जो प्लॉटर्स थे, जो हिटलर को मारना चाहते थे, जब उन्होंने इस प्लान में इन्वॉल्व हुए तो उन्होंने ऑपरेशन वैल्करी में एक एडजस्टमेंट किया। उन्होंने ये कह दिया कि सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए नहीं, बल्कि अगर हिटलर को कोई मारता है तो अगर उसके जितने भी मिनिस्टर्स हैं, अगर वो पावर हथियाने की कोशिश कर रहे हैं तो उनको भी अरेस्ट करने का अधिकार रिजर्व आर्मी के पास होगा। तो ये चेंजेस किए उन्होंने ऑपरेशन वैल्करी में, और इन चेंजेस के उन्होंने इन चेंजेस के ऊपर साइन भी करवाए हिटलर के। वो जो पूरा प्लान था उस पर ऊपर सबसे पहले लाइन लिखी थी, our Fuhrer Adolf Hitler is dead. तो पढ़ा हिटलर ने और उसने ऊपर ऊपर से पढ़ के उस पर साइन कर दिया, और उसने पूरा डिटेल में पढ़ा नहीं कि क्या क्या इसमें लिखा है। और इसको साइन करने के बाद अब ऑपरेशन वैल्करी के पास ये ताकत हो गई थी कि अगर हिटलर मरता है या किसी तरह से वो डिसेबल हो जाता है, तो इस जो रिजर्व आर्मी के कमांडर हैं उनके पास ये स्ट्रेंथ होगी, ये अथॉरिटी होगी कि जितने भी गवर्नमेंट ऑफिसेस हैं जर्मनी के अंदर और जर्मनी ऑक्यूपाइड टेरिटरीज के अंदर, फ्रांस हो गया, फिर ऑस्ट्रिया या फिर ईस्टर्न फ्रंट पे जो जो उन्होंने एरियाज ऑक्यूपाई कर लिए थे, जितने भी पब्लिक ऑफिसेज हैं उन सबको ऑफिशियली ऑक्यूपाई कर सकती थी रिजर्व आर्मी। ये पावर अब उनके पास आ गई थी। बहुत सालों तक ऐसा माना जा रहा था कि इस प्लान को स्टाफनबर्ग ने बनाया था, बट रिसेंटली कुछ डॉक्यूमेंट्स डिस्कवर हुए कुछ सालों पहले, उसमें पता चला कि ये प्लान ओरिजिनली ट्रेस्को ने बनाया था, एग्जीक्यूट इसको स्टाफनबर्ग ने किया। तो 1944 में स्टाफनबर्ग ने काफी कोशिश की हिटलर को मारने की, किसी तरह किसी तरह से प्लान करने की, बट अब यहां पे दिक्कत ये थी कि 1944 तक आते आते हिटलर समझ गया था कि भाई जर्मनी की जो है वो वो हार की तरफ बढ़ रहे हैं। तो इसीलिए हिटलर बहुत पैरानॉइड हो गया था, वो बहुत घबराता था पब्लिक अपीयरेंस करने के लिए, और वो जब भी लोगों से मिलता था तो बस उन्हीं लोगों से मिलता था जो उसको जानते होते थे, नए लोगों से वो मिलता ही नहीं था। इस वजह से कोई भी असैसिनेशन अटेम्प्ट उसका प्लान ही नहीं कर पा रहे थे वो लोग। और साथ ही साथ वो बर्लिन में आता ही नहीं था, वो ज्यादातर समय बिता रहा था अपने वोल्फ लेयर में जो कि रास्टनबर्ग में था, ईस्ट प्रशिया में, या फिर उसका जो दूसरा एक रिट्रीट था बर्गॉफ में, वहां पे वो समय बिताता था, वो बर्लिन में आता ही नहीं था। और ये सारी प्लानिंग जो है वो बर्लिन से हो रही थी। तो ये जो पूरा रेजिस्टेंस का ग्रुप था, ये जो प्लान कर रहे थे, इनके लीडर्स का ये मानना था कि अगर हिटलर मरता है तो उसके बाद उसका सक्सेसर कौन होगा, मतलब कौन अब जर्मनी को टेक ओवर करेगा। तो ऐसा लग रहा था कि हिमलर, हाइनरिक हिमलर, जो हिटलर का बहुत ही वफादार एक बंदा था, जो एसएस का चीफ था, वो बंदा फिर टेक ओवर कर लेगा। तो कुछ लोगों का मानना था कि हमको हिमलर का भी साथ लेना चाहिए हिटलर को मारने के लिए। और ऐसा भी कहा जाता है, एक ऐसी भी अफवाह है कि हिमलर को भी अप्रोच किया गया था इस प्लान को लेके कि भाई हम हिटलर को मारने की कोशिश कर रहे हैं, बट हिमलर ने इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया, क्योंकि कहीं ना कहीं उसको भी था कि यार हिटलर मरेगा तो मेरा नंबर लगेगा, तो उसने एक्ट नहीं किया। बट इस बात में भी कितनी सच्चाई है ये नहीं कह सकते। जो भी हो, ऑफिशियली हिमलर इस प्लान में इन्वॉल्व नहीं था, और इसी वजह से जो प्लानर्स थे उनका ये था कि अगर हम हिटलर को मार रहे हैं, हिटलर बहुत ही एक्सट्रीम इंसान है, उसको हमने अगर हटा दिया पावर से तो जो नेक्स्ट बंदा आएगा पावर में, हाइनरिक हिमलर, वो भी उतना ही एक्सट्रीम है। तो इसीलिए हम हिटलर को तभी मारे जब हम हिमलर को भी मार सकते हैं। हिटलर, हिमलर और फिर गोरिंग, ये तीनों बंदों को हमको पावर से हटाना होगा, तभी ये प्लान सक्सीड कर सकता है। इसकी दूसरी तरफ जो रिजर्व आर्मी का जो कमांडर था जनरल फ्रॉम, उसका इनकी साइड में होना बहुत जरूरी था, क्योंकि जनरल फ्रॉम ही वो ऑर्डर दे सकता था रिजर्व आर्मी को कि तुम जाओ और सारे गवर्नमेंट ऑफिसर्स को कैप्चर करो, वहां पे जितने भी मिनिस्टर्स हैं उनको अरेस्ट करो। तो अगर जनरल फ्रॉम उनके साथ नहीं आया तो रिजर्व आर्मी को वो लोग मूव ही नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए इनके प्लान में यह भी हिस्सा था कि हमको जनरल फ्रॉम को कन्विंस करना है कि हमारा साथ दो, और अगर वो नहीं मानता है तो या तो उसको हम अरेस्ट करें या उसको हम किसी तरह से सिचुएशन से बाहर निकालें। उसके बाद जून सिक्स 1944 को वेस्टर्न फ्रांस में नॉर्मंडी पे एलाइड फोर्सेस लैंड कर गए। अब जब एलाइड लोग लैंड कर गए मेन लैंड यूरोप में तो भाई ये जो प्लानर्स थे इनको लगा अब हमको फटाफट मूव करना है, क्योंकि अगर एलाइज लोग पहुँच गए जर्मनी में और फिर हम हिटलर को मार के कुछ उनसे संधि करने की कोशिश करेंगे तो फिर क्या ही फ़ायदा। हमको तब इनसे संधि करनी चाहिए एलाई से जब हमारे हाथ में अभी ताकत है। तो इसलिए उन्होंने कहा कि अब फटाफट हमको कुछ ना कुछ इसमें करना है, हिटलर को मारना ही होगा। तो फिर जुलाई के महीने में वो मौका बना जब स्टाफनबर्ग अपने लेफ्टिनेंट हेफ्टन के साथ, जो उसका असिस्टेंट था, उसके साथ वो गया हिटलर के साथ मिलने के लिए। तो हिटलर क्या कर रहा था, रास्टनबर्ग में जो उसका वुल्फ लेयर था, एक बड़ा सा मिलिट्री कंपाउंड था, जहाँ पे ज़्यादातर समय हिटलर बिताता था। तो वहाँ पे वो जाता था अपने बड़े से बंकर में और वहाँ पे एक बड़ा सा टेबल रखा था। तो टेबल के चारों तरफ़ उसके जितने भी मेन मेन मिलिट्री जनरल्स थे, वो उसको बताते थे कि कैसा प्लानिंग हो रही है, कैसे मूव कर रहे हैं ईस्टर्न फ्रंट पे, वेस्टर्न फ्रंट पे क्या हो रहा है। इन सारे मिलिट्री कॉन्फ्रेंसेस को हिटलर अटेंड करता था। तो स्टाफनबर्ग का प्लान ये था कि वो एक अपने ब्रीफ केस में बॉम्ब लेके जाएगा और बॉम्ब को वो जाके कॉन्फ्रेंस टेबल में हिटलर के पास रख देगा और खुद वहाँ से निकल जाएगा। बॉम्ब एक्सप्लोड होगा और हिटलर ऊपर। ये उसका प्लान था। तो जुलाई के महीने में एक बार वो पहुँचा रास्टनबर्ग में और हिटलर के बंकर में गया, कॉन्फ्रेंस उसने अटेंड की, हिटलर भी वहाँ पे था। बट उसने देखा कि यहाँ पे हिमलर नहीं है और उनका प्लान तो ये था कि अगर वो हिमलर को नहीं मार सकते तो हिटलर को भी नहीं मारना है। हिटलर, हिमलर, इन दोनों को साथ में मारना होगा। तो उसने कंफर्मेशन करने के लिए अपने सीनियर से पूछा कि भाई यहाँ पे हिमलर नहीं है बट हिटलर है, तो क्या मैं मारूं कि नहीं? और उसको ऑफिशियली इन्फॉर्म उसके जो बाकी प्लानर्स थे उन्होंने उसको बोला कि नहीं, अगर हिमलर नहीं है तो हिटलर को भी नहीं मारना है। और इस चक्कर में ये जो अटेम्प्ट था ये फेल हो गया, हिटलर को वो नहीं मार पाया, जबकि वो हिटलर को मार सकता था। इसके बाद उन लोगों में वापस बहुत बहस हुई कि ये क्या बात हुई, तुम लोग डिसाइसिव ही नहीं हो, तुम लोग डिसाइड नहीं कर पा रहे हो। तो फाइनली फिर ये डिसाइड हुआ कि अब स्टाफनबर्ग ने जो डिसाइड किया वही होगा। अगर स्टाफनबर्ग को लग रहा है कि ये चीज करनी है तो वो चीज होगी। पूरी पावर अब स्टाफनबर्ग के हाथ में आ गई थी। तो जुलाई 20 साल 1944 को वापस एक बार कॉन्फ्रेंस हुई और इस कॉन्फ्रेंस में वापस हिटलर आने वाला था। तो स्टाफनबर्ग ने फिर से अपना बॉम्ब लेके गया अपने असिस्टेंट के साथ और बॉम्ब को उसका प्लान वही था कि जाके टेबल पे हिटलर जब देख रहा होगा मैप को तो उसके पास कहीं बॉम्ब रख देगा और वहाँ से वो निकल जाएगा और फिर बॉम्ब एक्सप्लोड कर जाएगा। बट अब जब वो पहुँचा कॉन्फ्रेंस में तो उसको बताया गया कि ये कॉन्फ्रेंस हमेशा होती है बंकर में और बंकर चारों तरफ़ से सील होता है, एकदम लोहे की चीज होती है वो हर तरफ़ से, उसमें कहीं से भी कोई खिड़कियाँ नहीं होती। बट अभी उसको बताया गया लास्ट मोमेंट पे जो कॉन्फ्रेंस की जो लोकेशन है उसको चेंज करके एक ऐसे रूम में कर दी गई है जहाँ पे उस पूरे रूम में खिड़कियाँ हैं।
अब खिड़कियाँ होने की वजह से क्या होगा कि जब बॉम्ब एक्सप्लोड होगा ना तो बॉम्ब की जो शॉक वेव निकलती है, उसको डिसिपेट होने के लिए जगह मिल जाएगी। क्योंकि देखिए, जब बॉम्ब एक बंद कमरे में एक्सप्लोड होता है तो कैसे उससे जो शॉक वेव निकलती है, वो बॉम्ब एक्सप्लोड हुआ, शॉक वेव निकली, दीवार से टकराई, फिर वापस आई, फिर टकराई, फिर वापस आई, ऐसे ऐसे होता रहता है। इसकी वजह से जो अंदर लोग होते हैं उनका मरना ऑलमोस्ट निश्चित हो जाता है, और अगर नहीं मरे तो बुरी तरह घायल हो सकते हैं। इसलिए आप देखिए, जब भी आप कभी जब दिवाली के पटाखे हैं, अगर उसको आप किसी पतीले के अंदर रख के या फिर हेलमेट के अंदर रख के अगर आप उसको आ, फोड़ते हैं अगर, तो देखिए कितनी जोर से आवाज आती है। और अगर आपने हेलमेट के अंदर रख के रखा या कोई बड़ा पटाखा है, अगर स्टील का बर्तन भी है तो उसको भी वो तोड़ सकता है, इतनी शॉक वेव जनरेट होती है। और अगर वही पटाखा आपने खुली जगह पर रखा है तो उतनी जोर से आवा, आवाज भी नहीं आएगी और उतनी जोर से उसकी शॉक वेव भी नहीं होगी, क्योंकि जब खुली जगह में आप रखते हो तो वो शॉक वेव जो है वो डिसिपेट हो जाती है। इसी वजह से अब स्टाफनबर्ग थोड़ा नर्वस हुआ कि ये रूम तो उसने चेंज कर दिया मीटिंग का, बट बॉम्ब तो रखना है। और फिर जाके मीटिंग शुरू हुई, स्टाफनबर्ग मीटिंग में गया, हिटलर के बाजू में खड़ा हुआ और उसने चुपके से अपना ब्रीफकेस रख दिया हिटलर के पैर के पास। उसके कुछ ही मिनट के बाद बाहर से एक बंदे ने स्टाफनबर्ग को बुलाया कि भाई आपका एक फोन आया है, जाके इस फोन को अटेंड करो। और ये जो फोन आया था ये ऑलरेडी उन्होंने प्लान किया था कि स्टाफनबर्ग को एक नकली फोन कॉल करेंगे। तो स्टाफनबर्ग निकला और अपना फोन कॉल अटेंड करने गया और यहां बॉम्ब रखा हुआ था। परंतु जो बॉम्ब वो यहां पे रख के गया था, जब वो वहां से गया तो जो दूसरा बंदा उसके बाजू में जो खड़ा था उसने देखा कि यहाँ पे एक बैग रखा हुआ है, वो बैग ऐसे सरक रहा है। तो उसने बैग को उठा के, ये जो टेबल था, टेबल का जो पैर था, तो स्टाफनबर्ग ने बैग को इस तरफ रखा था और यहां पे हिटलर खड़ा था, तो बिल्कुल बैग के बिल्कुल बाजू में हिटलर था। तो इस बंदे ने क्या किया, बैग को उठा के पैर के इस तरफ कर दिया। अब जब स्टाफनबर्ग बाहर निकला, कुछ ही सेकंड्स के बाद बड़ा सा धमाका हुआ। स्टाफनबर्ग समझ गया कि भाई धमाका हो चुका है, हिटलर तो गया। ये धमाका हुआ था दोपहर में 12:42 पीएम पे। ये धमाका देखा स्टाफनबर्ग ने, उसको लगा कि हिटलर मरा और तुरंत यहां से अपने असिस्टेंट को लेके कार में बैठ के वो इस मिलिट्री कंपाउंड से निकल गया और एक बजे वो अपने प्लेन में बैठा और बर्लिन के लिए निकल पड़ा। स्टाफनबर्ग को ये लग रहा था कि जब वो बर्लिन में लैंड करेगा तो हर जगह पे बिल्कुल चहल पहल होगी, क्योंकि उनको ये बता दिया गया होगा कि हिटलर तो मर चुका है। बट जब चार बजे दोपहर में जब वो लैंड किया बर्लिन में, तो उसने देखा कि यार हर जगह शांति है, इतनी कोई कुछ हलचल क्यों नहीं हो रही है। तो जब उसने अपने प्लानर्स को फोन किया और उसने बोला कि भाई मैं यहाँ लैंड कर गया हूँ, यहाँ तो कुछ हलचल हो ही नहीं रही है, तो उसके लोगों ने उसको बताया कि हमको कोई कंफर्मेशन मिला ही नहीं कि हिटलर मरा है कि नहीं। तो स्टाफनबर्ग को गुस्सा आया, उसको लगा यार मैंने खुद बॉम्ब ब्लास्ट किया, मैंने देखा है होते हुए और तुम ऐसा बोल रहे हो। तो उन्होंने कहा कि तुम तुरंत ऑपरेशन वैल्करी को इनिशिएट करो, रिजर्व आर्मी को तुम तुरंत मोबिलाइज करो। तो फिर वो अब वो लोग गए किसके पास, रिजर्व आर्मी के कमांडर के पास, जनरल फ्रॉम, और उसको बोला कि भाई हिटलर की मौत हो चुकी है और तू तुरंत ऑर्डर कर रिजर्व आर्मी को मूव करने के लिए। तो फ्रॉम को लगा अरे मुझे तो किसी ने बताया नहीं कि उसकी मौत हो गई, तो उसने तुरंत फोन किया फिर वुल्फ्स लेयर में और उसने फोन करके बोला कि यार यहां पैसा बताया जा रहा है मेरे को कि हिटलर की मौत हो गई है, बट क्या सिचुएशन क्या है। वुल्फ्स लेयर में जनरल फील्ड मार्शल काइटल था।
उसने बताया कि नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं है, हिटलर तो ज़िंदा है यहाँ पे, थोड़ी चोट लगी है बट कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो फ्रॉम ने उनको बोला कि अरे तुम लोग बोल रहे हो कि मर गया ये तो बोल रहे हैं कि मरा नहीं है। तो स्टाफनबर्ग ने बोला, नहीं, काइटल झूठ बोल रहा है, मैंने खुद बॉम्ब ब्लास्ट होते हुए देखा है, मर गया है। तो फ्रॉम ने बोला कि नहीं, मुझे कंफर्मेशन नहीं मिला है कि हिटलर मरा है, इसलिए मैं रिज़र्व आर्मी को मोबिलाइज नहीं करूँगा। तो स्टाफनबर्ग और ऑलब्रिक्ट ने मिलकर अरेस्ट कर लिया फ्रॉम को और उसको बोला, इसको हटाओ पावर से क्योंकि मान नहीं रहा और फिर ऑलब्रिक्ट ने पावर अपने हाथ में ले ली और उसने रिज़र्व आर्मी को ऑर्डर दे दिया। मतलब रिज़र्व आर्मी को बोल दिया कि भाई एडोल्फ हिटलर मर चुका है और उसके जो कुछ मिनिस्टर्स हैं, वो पावर अपने हाथ में लेने की कोशिश कर रहे हैं। इसीलिए रिज़र्व आर्मी का अब यह काम है कि जितने भी गवर्नमेंट ऑफिसेज हैं जर्मनी के अंदर, उन सबको जाके कैप्चर किया जाए और सारे जो इंपॉर्टेंट मिनिस्टर्स हैं, चाहे वो गॉबल्स हो गया, गोरिंग, सबको पकड़ पकड़ के अरेस्ट किया जाए। तो शुरुआत में तो जैसे स्टाफनबर्ग ने प्लान किया था, ये प्लान बिल्कुल वैसे ही जा रहा था, बट जैसे जैसे घंटे बीत रहे थे वैसे वैसे जो हिटलर के साथी थे, हिटलर तो ऑब्वियसली ज़िंदा था, तो उसके जो साथी थे, हिमलर था, उसने इस सिचुएशन को अपने हाथ में लेना शुरू किया। तो जो जो ऑर्डर स्टाफनबर्ग से ऑफ़िस से आ रहा था कि ये करो, इसको अरेस्ट करो, उसको अरेस्ट करो, उन सारे ऑर्डर्स के ऑपोजिट जो ऑर्डर थे वो हिमलर इशू कर रहा था। तो ये सारे ऑर्डर्स आ किसको रहे थे? रिज़र्व आर्मी का जो वो उस यूनिट का जो कमांडर था, मेजर रेमर, और मेजर रेमर को बोला गया कि जाके गॉबल्स को अरेस्ट करो। अब गॉबल्स प्रोपेगेंडा मिनिस्टर था, इतना इंपॉर्टेंट आदमी था हिटलर के लिए, और स्टाफनबर्ग ने बोला कि गॉबल्स को अरेस्ट करो। तो जब गॉबल्स के पास गया मेजर रेमर, तो गॉबल्स ने क्या बोला कि तू मुझे मत अरेस्ट कर, तो एक काम कर, मैं तेरी फोन पे बात करा देता हूं हिटलर से। तो मेजर रेमर ने जब फोन पकड़ा और सामने हिटलर से बात कर रहा था, तो हिटलर ने बोला, बेटा मेरे को कुछ नहीं हुआ, मैं ज़िंदा हूं, तू जाके जाके स्टाफनबर्ग को अरेस्ट कर और जितने भी लोग इसमें इन्वॉल्व है सबको अरेस्ट कर। तो ये आवाज सुनने के बाद मेजर रेमर कंफर्म हो गए कि हिटलर ज़िंदा है और उसको बेवकूफ बनाया गया। तो फिर अब वो निकल पड़े जाके बर्लिन में स्टाफनबर्ग को अरेस्ट करने के लिए, और सारी जो उनकी जो पूरी जो पार्टी थी, इतने समय तक आते आते जो स्टाफनबर्ग के साथी भी थे वो भी अब घबराने लगे थे, क्योंकि उनको लग रहा था यार हिटलर तो मरा नहीं, प्लान तो हमारा सक्सेसफुल हुआ नहीं है। तो उन्होंने क्या पार्टी बदलना शुरू किया, उन्होंने बोला नहीं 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 हम तुम्हारे साथ नहीं करेंगे, और सब लोग निकल के भागने लगे वहाँ से। और अब स्टाफनबर्ग को भी लगने लगा कि यार मैंने मारा तो था यार, मैंने एक्सप्लोजन तो होते हुए देखा था, तो मरा कैसे नहीं उसमें। फिर फाइनली रात को 11 बजे मेजर रेमर अपने पूरे रिजर्व आर्मी के ट्रूप्स को लेके पहुँच गए बेंडर ब्लॉक, जहाँ पे स्टाफनबर्ग और उनकी पूरी टीम थी, और इन सारे लोगों को स्टाफनबर्ग, ऑलब्रिक्ट, लेफ्टिनेंट हेफ्टन, सबको अरेस्ट किया गया। जब इन सबको अरेस्ट किया गया तो इनको अरेस्ट किसने किया था? रिजर्व आर्मी के एक मेजर ने, जिनका नाम था major Remer. But reserve army के जो कमांडर इन चीफ थे जनरल फ्रॉम, उनको यहाँ पे लाया गया और उन्होंने देखा कि भाई ये सारे स्टाफनबर्ग और ये सारे लोग खड़े हैं मेरे सामने। अब फ्रॉम इस बात को जानता था कि यार इन्होंने मेरे को भी अप्रोच किया था इस प्लान के लिए, और मैंने भी इनको, इनकी शिकायत तो नहीं की मैंने, इनको भी रिपोर्ट तो नहीं किया तो अगर ये लोग पकड़े गए ना ज़िंदा तो ये लोग मेरा भी नाम ले लेंगे, मैं भी पकड़ा जाऊँगा। तो इसीलिए हिटलर के सामने ऐसा हीरो बनने के लिए फ्रॉम ने क्या ऑर्डर किया कि इन सारे लोगों का तुरंत कोर्ट मार्शल होगा और तुरंत इनको सजाए मौत दी जाएगी। तो मेजर रमन ने बोला कि सर, मुझे ऑर्डर दिया गया कि इनको सिर्फ़ पकड़ना है, इनका क्या करना है वो हिटलर डिसाइड करेगा। बट मेजर फ्रॉम ने बोला, नहीं, मैं सीनियर हूँ, जितने भी लोग पकड़े गए थे उन सबको उसने बोला कि इनका कोर्ट मार्शल करो और सबको मारा जाए। और फिर भाई जो इनमें जो जिनको पकड़ा गया था, जो पूरी टीम थी, उसमें जो सबसे सीनियर बंदा था जनरल बेक, उसने बोला कि मुझे सुसाइड करनी है तो उसको गन दी गई, उसने सुसाइड कर ली। और फिर बाकी जितने भी लोग थे उनको नीचे लेके गए वो लोग और उनके सामने एक फायरिंग स्क्वाड आया मतलब पाँच छह सोल्जर्स गन लेके खड़े हो जाएँगे और एक एक करके बुलाया गया और इन सारे बंदों को उन्होंने मारना शुरू किया। Stauffenberg को भी फायरिंग स्क्वाड के सामने खड़ा करके गोली मार दी गई। जब तक ये एग्जीक्यूशन चल रहा था, यहाँ पे आठ दस बंदे थे, उनमें से तीन चार को उन्होंने मार दिया था, तो जो बाकी लोग थे लाइन में लगे थे उनका भी नंबर आने वाला था। उतने समय तक यहाँ पे एक एसएस की टीम आ गई और उस एसएस की टीम को लीड कर रहे थे ऑटो स्कॉर्जेनी। ऑटो स्कॉर्जेनी का नाम आपको पता होगा, मैंने इसके बारे में एक वीडियो बनाया था रिसेंटली। उन्होंने आके इन एग्जीक्यूशंस को रोक दिया कि भाई तुमको मारने का ऑर्डर नहीं दिया गया था, इन सबको हमको अरेस्ट करना है। इस प्रकार ऑपरेशन वैल्करी फेल हुआ और जितने प्लॉटर्स इसमें इन्वॉल्व थे उन सबको अरेस्ट किया गया। फ्रॉम को ऐसा लग रहा था कि वो इनको मार के बच जाएगा, बट फ्रॉम को भी फिर अरेस्ट किया गया। और पूरा जब ये ऑपरेशन खत्म हुआ, उसके बाद जब अरेस्ट करना शुरू किया एसएस के लोगों ने, तो उन्होंने सबको धरा। मतलब जो प्लॉटर्स थे उनको तो धरा ही धरा, उनके उनके रिश्तेदारों को, उनके बीवी बच्चों को, उनके प्यून, उनके धोबी, सबको पकड़ा उन्होंने। तो इस पूरे ऑपरेशन के बाद लगभग सात हजार लोगों को अरेस्ट किया गया था। आप सोचिए प्लॉट में कितने कम लोग इन्वॉल्व थे, बट सात हजार लोगों को उन्होंने अरेस्ट कर लिया और पाँच हजार को उन्होंने मार दिया था इस ऑपरेशन के बाद। इस प्लॉट में जितने भी इंपॉर्टेंट प्लानर्स थे उन सबको मार दिया गया और बहुत लोगों ने सुसाइड कर ली और बहुत लोगों के तो परिवार वालों को भी मार दिया गया। बट फॉर्चुनेटली Stauffenberg जो मेन आदमी था उसकी फैमिली बच गई, क्योंकि वो यहाँ से निकल गई थी और उसके फैमिली के लोग बहुत सालों तक जिए थे उसके बाद। इस हिटलर के बाद हिटलर और ज्यादा कन्विंस हो गया कि भाई इस बॉम्ब ब्लास्ट में भी मैं मरा नहीं, उसका मतलब मेरे ऊपर किसी ऊपर की पावर का हाथ है, मेरे को मरना नहीं है, मतलब जो मैं लड़ाई करवा रहा हूं जर्मनी की वो लड़ाई सही है। और उसने कहा कि बेटा मैं पीछे तो नहीं हटूँगा। और इस पूरे एक्सप्लोजन में जितने लोग भी घायल हुए थे या मरे थे उनको अलग तरह से स्पेशल फील कराने के लिए उसने एक नया ऑनर, एक नया बैच उसने कमीशन कर दिया। उस बैच का नाम था द वुंड बैच. और ये बैच उन लोगों को मिलेगा जिनको या तो इस हमले में बहुत बुरी तरह चोट लगी या वो मर गए। तो अगर बहुत ज्यादा चोट लगी है तो उनको अलग कलर का बैच, फिर अलग कलर का बैच, तीन तरह के बैच थे वो। और उन बैजेस पे साइन था हिटलर का। तो ऐसे कुल मिला के 100 बैज मैन्युफैक्चर हुए थे, जिसमें 47 को उन्होंने अवार्ड किया। और ये जितने भी नाजी जर्मनी के जितने भी कॉमेमोरेटिव बैजेस थे, ऑनर वाले बैचेस थे, इसमें से ये बैच बहुत ही स्पेशल थे, क्योंकि ये सिर्फ इतनी कम क्वांटिटी में बने थे और सिर्फ कुछ गिने चुने लोगों के पास थे और इसमें हिटलर के साइन थे। जब ये प्लान फेल हुआ तो उसके बाद जितने एसएस के लोग थे, गेस्टापो के लोग थे, वो एकदम लग गए सबके पीछे। जो जो भी दूर तक भी इसमें कनेक्टेड था सबको पकड़ा गया। और उन सारे लोगों में बहुत सारे जर्मनी के आर्मी के लोग थे और उन आर्मी के लोगों में एक नाम था जो जर्मन आर्मी का एक बहुत बहुत ही बड़ा जनरल था। उस बंदे का नाम था अरविन रॉमल। रॉमल जिसने नॉर्थ अफ्रीका के कैंपेन में जर्मनी को इतनी स्टनिंग जीत दिलाई थी, जिसने फ्रांस के डिफेंस में बहुत बड़ा योगदान दिया था, जिसने इटली के डिफेंस में अपना रोल निभाया था, एक बहुत ही होनहार कमांडर था वो, उसका भी नाम ऑपरेशन वैल्किरी में कहीं ना कहीं आ गया। हिस्टोरियंस इस बात को लेके पूरी तरह दो हिस्सों में बटे हुए हैं। कुछ लोगों का यह मानना था कि रॉमल को पता था कि हिटलर के खिलाफ ये प्लान हो रहा है, हिटलर को मारने का प्लान हो रहा है और फिर उसका तख्ता पलट करने का प्लान बनाया जा रहा है। दूसरी तरफ कुछ हिस्टोरियंस ये मानते हैं कि ये प्लान एग्जैक्टली कैसे होने वाला था इसके बारे में रॉमल को पता नहीं था, बट ये बात तय है कि 1944 तक आते आते रॉमल पूरी तरह हिटलर की लीडरशिप से डिसइल्यूजन हो चुका था। मतलब उसको हिटलर की लीडरशिप से भरोसा उठ चुका था और वो जानता था कि हिटलर जर्मनी को पूरी तरह तबाही की तरफ लेके जा रहा है। और इस वजह से बहुत बार रॉमल ने हिटलर को रिक्वेस्ट किया था, उससे मिन्नतें की थी कि ऐसा करने दो मुझे, ऐसा करने दो, यहाँ हम अपने सोल्जर्स को बचा लेंगे, हमको यहाँ पे लड़ाई करने की जरूरत नहीं है। बट हिटलर अब रॉमल से नाराज हो चुका था और हिटलर समझता था कि रॉमल एक बस अब वो हार चुका है अंदर से, तो इसी वजह से इनमें बहुत मतभेद था। और इसीलिए कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि रॉमल ये नहीं चाहता था कि हिटलर को मारा जाए, रॉमल चाहता था कि हिटलर को पावर से हटाया जाए और उसके खिलाफ लीगल प्रोसीडिंग्स हो, उसके खिलाफ ट्रायल हो, बट उसको मारना नहीं चाहिए, बट हिटलर को पावर से हटाना चाहिए, ये बात रॉमल भी चाहता था। और जब हिटलर को ये बात बताई गई कि आपका इतना चहीता रॉमल, उसका भी नाम इस प्लान में आया है, तो हिटलर को लगा कि भाई मेरे जो सबसे बेस्ट कमांडर्स हैं अगर वो भी मेरे खिलाफ प्लान कर रहे हैं, इसका मतलब मेरा रेपुटेशन वो बचा नहीं। तो इसलिए हिटलर जानता था कि अगर इसको भी हमने ऑफिशियली मरवाया, इसको हमने एग्जीक्यूट किया, तो जनता के सामने बहुत ही खराब इंप्रेशन पड़ेगा कि यार इतना होनहार कमांडर, रॉमल को कहते हैं कि वर्ल्ड वॉर टू का one of the best commanders था वो, अगर वो बंदा भी हिटलर की लीडरशिप पर भरोसा नहीं कर रहा है तो जो जर्मनी की जनता है वो पूरी तरह से ना विद्रोह कर देगी हिटलर के खिलाफ। तो इसलिए हिटलर ने कहा कि इसके, इसको हम दूसरी तरह से हैंडल करेंगे। तो फिर वो लोग रोमल के पास कुछ एसएस के बंदे, कुछ मिलिट्री के बंदे गए और उन्होंने कहा कि देखो आपके पास दो रास्ते हैं। पहला रास्ता, आप, आपके खिलाफ जो चार्ज लगा है, आपके खिलाफ जो इल्ज़ाम लगा है, उसको आप चैलेंज करो और आपके खिलाफ एक कंगारू कोर्ट बैठेगा जिसमें आपको आपके ऊपर ट्रायल चलेगा और ऑब्वियसली उसमें वो लोग उसको गिल्टी ही मानेंगे कि हाँ इसने प्लानिंग में इन्वॉल्व था। और उसमें आपको गिल्टी मानेंगे तो आपकी बदनामी होगी, आपको एग्जीक्यूट किया जाएगा, मारा जाएगा आपको, और आपकी जो फैमिली है उसको जो, उसकी जो इज्जत है, उसको जो पेंशन मिल रही है, उसको जो इतने बेनिफिट्स मिलते हैं वो कुछ नहीं मिलेगा उसको, और बदनामी होगी जो मतलब इतनी ज्यादा बदनामी होगी। दूसरी तरफ आप ये लो एक साइनाइड की टैबलेट, आप कर लो सुसाइड, आप सुसाइड कर लो और हम जनता को ये बता देंगे कि आप किल्ड इन एक्शन थे, मतलब आपको चोट लगी लड़ाई में और उससे आप मर गए, और आपकी फैमिली को पूरी रिस्पेक्ट मिलेगी, आपको पूरे ऑनर्स के साथ दफनाया जाएगा और आपकी पेंशन, आपकी सारे बेनिफिट्स जो हैं आपकी फैमिली को मिलेंगे और आपका नाम बदनाम नहीं होगा। तो ऐसा कहते हैं कि रोमल ने जब ये दो ऑप्शंस देखे, उसको नजर आया कि दोनों ऑप्शंस में मरना तो है मेरे को, मरना तो मेरा तय है, तो या तो मैं बदनामी करवा के मर लूं या फिर मैं इज्जत के साथ मर लूं। रोमल ने चुना दूसरा ऑप्शन। रोमल अपने घर से निकला, बाहर गया और उसने सुसाइड कर ली। और इसी के साथ अरविंद रोमल, जिसको कहते हैं कि वर्ल्ड वॉर टू में और एक्चुअली पूरे मानव के इतिहास में one of the best military commanders था, उसकी मौत हुई सुसाइड की वजह से। इसके मरने के बाद ऑब्वियसली इसको पूरे फुल मिलिट्री ऑनर्स के साथ इसका फ्यूनरल हुआ और जनता को यह बताया गया कि ये आदमी एक बार अपनी कार में कहीं जा रहा था और ऊपर से एलाइड बॉम्बर्स थे, उन्होंने फायर किया उसके ऊपर, तो उस फायरिंग में इसको चोट लग गई थी। उन इंजरीज की वजह से इस बंदे की मौत हुई है। जनता को बताया नहीं गया कि इस बंदे ने, इस बंदे से सुसाइड करवाई गई है। इसी के साथ the legend, the desert fox Erwin Rommel का अंत हुआ। जुलाई 20 प्लॉट को लेके लोगों के मन में बहुत डिफरेंट डिफरेंट तरीके के ओपिनियंस हैं। कुछ लोग ये मानते हैं कि अगर ये प्लॉट सक्सेसफुल होता और हिटलर को वो लोग मार देते तो 1944 में ही लड़ाई खत्म हो जाती और बहुत और कितनी लाखों जानें थी जो उसके बाद गई वो जानें बच जाती और इतना डिस्ट्रक्शन नहीं होता। जर्मनी जो पूरी तरह तबाह हो गया था 1945 तक, वैसा नहीं होता। दूसरी तरफ कुछ लोगों का यह मानना है कि अगर यहां पे ये लोग सक्सेसफुल हो जाते हिटलर को मारने के लिए तो फिर से कुछ फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की तरह ही होता। देखिए, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जब जर्मनी हारी थी तो इस बात को जर्मनी के लीडर्स बढ़ा रहे थे कि हमारी आर्मी हारी नहीं थी, हमारी लीडर, हमारी जो आर्मी थी उनको उनके लीडर्स ने धोखा दिया, हमारे पॉलिटिशियंस ने धोखा दिया और हमारी आर्मी को स्टैब इन द बैक किया गया, मतलब उनके पीठ में खंजर घोंपा गया। जर्मनी की आर्मी तो जीत रही थी। तो जैसे ये एक प्रोपेगेंडा बनाया गया था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद, और इसीलिए फिर जर्मनी की जनता में इतना गुस्सा आ गया था कि हमारे नेता करप्ट हैं, इनको, इनको तो इन्होंने हमारी आर्मी को धोखा दिया। तो यही चीज फिर यहां पे होती। अगर हिटलर मारा जाता तो फिर यही लोग बोलते कि हिटलर तो यार जीत रहा था 1944 तक शायद वो जीत जाता, बट इसके जो मंत्री थे, इसके जो आर्मी के जनरल्स थे, उन्होंने ही धोखा दिया और इस वजह से हिटलर जीत नहीं पाया। इसी वजह से ज़रूरी था कि हिटलर को देखा जाए कि वो ज़िंदा रहे और वो पूरा एंड तक आते आते उसका खात्मा हो और जर्मनी पूरी तरह तबाह हो जाए, तब लोगों को भरोसा होगा कि नहीं भाई, हिटलर की जो लीडरशिप थी उसमें कुछ गलती थी और उसको स्टैब इन द बैक नहीं किया गया, उसकी पूरी तरह टोटल हार हुई है। इसी वजह से अगर शायद जुलाई ट्वेंटी प्लॉट सक्सेसफुल होता तो शायद से लॉन्ग टर्म के लिए वो खराब ही होता, एक और वर्ल्ड वॉर साथ हो जाता उसके बाद। तो ये तो थी पूरी कहानी जुलाई ट्वेंटी प्लॉट की, जिसको ऑपरेशन वैल्करी भी कहते हैं। अगर आपको इसके बारे में और डिटेल में जानना है, बिल्कुल मिनट टू मिनट डिटेल, तो मैं आपको एक बुक रिकमेंड करूँगा। उस किताब का नाम है काउंटडाउन टू वैल्करी और उस किताब का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और इस वीडियो का जो मेरा नेक्स्ट एपिसोड है वर्ल्ड वॉर टू का, उसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।